सभी को नमस्कार। भारत रत्न भार्गव हमारे समय के एक जाने माने रंगकर्मी, नाटककार, कवि और संस्कृत रंगमंच के आधुनिक काल में एक बड़े व्याख्याकार हैं। उन्हें हमारे समय का एक रंग ऋषि कहा जा सकता है। लगभग साठ वर्षों की उनकी साधना है नाटक और रंगमंच के क्षेत्र में। वे महाविद्यालय में प्राध्यापक रहे हैं, आकाशवाणी में नाट्य विभाग के कार्यक्रम अधिकारी रहे हैं। अनेक नाटकों के रे, रेडियो रूपांतर उन्होंने किए हैं, अनेक नाटकों के अनुवाद उन्होंने किए हैं, स्वयं भी नाटक लिखे हैं और अनेक नाटकों का निर्देशन उन्होंने किया है। बीबीसी लंदन में हिंदी विभाग के वे प्रोड्यूसर रहे हैं, संगीत नाटक अकादमी के उप सचिव नाटक प्रभाग में कार्य करते हुए उनका गहरा ताल्लुक रहा है देश के शीर्षस्थ रंगकर्मियों के साथ, नाटककारों के साथ, नाट्य समीक्षकों के साथ। भरत मुनि के नाट्यशास्त्र का भी उन्होंने अध्ययन किया है और हमारे समय के रंगकर्म के शीर्षस्थ पुरुषों के साथ, भारतीय रंगमंच के बड़े निर्देशकों के साथ लंबा अनुभव उनका है कार्य करने का। विशेष रूप से कावलम नारायण पणिक्कर और हबीब तनवीर जैसे महान नाट्य निर्देशकों के साथ उनकी संगत सोहबत रही है। संस्कृत के अनेक नाटकों के उन्होंने हिंदी में रूपांतर किए हैं और निर्देशन भी किया है। उनकी दो किताबें मेरे सामने हैं जो अभी अभी प्रकाशित होकर के आई हैं। दोनों सेतु प्रकाशन नोएडा से प्रकाशित हैं। पहली किताब भास नाट्य समग्र है और दूसरी किताब महाकवि भास का नाट्य वैशिष्ट्य। भास समग्र में भास के तेरह नाटकों के रूपांतर हैं। नाट्यालेख इनको कहा जा सकता है। रंगमंच के लिए प्रयोग के लिए ये आलेख भास के नाटकों को लेकर के तैयार किए गए हैं। बहुत कल्पनाशील ढंग से कुशल रंगकर्मी के द्वारा इनकी निर्मित की गई है।
यह जो किताब है, यह भारत रत्न भार्गव की वर्षों की तपस्या का फल है और निश्चित रूप से 21वीं शताब्दी में भारतीय रंगमंच के क्षेत्र में सबसे बड़े कार्यों में से गिना जाना चाहिए। जितने भी रूपांतर उन्होंने किए हैं भास के नाटकों के, यहाँ पर सभी नाटकों के जो उन्होंने रूपांतर किए हैं या स्क्रिप्ट्स तैयार किए हैं, नाट, नाट्यालेख प्रस्तुत किए हैं, वो मूल नाटक की आत्मा में पेश कर उन्होंने किए हैं और मूल की रक्षा पूरी तरह से की है। यद्यपि शाब्दिक अनुवाद नहीं है, कहीं कहीं अनुरचना अनुकवन किया गया है, कहीं रूपांतर किया गया है, कुछ स्थलों पर अनुवाद भी है, पर भाषा का सौंदर्य, लय और सानुप्रासिकता जिस प्रकार से निभाई गई है और संस्कृत नाटक की आत्मा के निकट पहुँचने का प्रयास उसके द्वारा किया गया है। अपनी काव्यात्मकता के कारण ये नाटक रंगमंच के लिए बहुत उपादेय है और विशेष रूप से रंगकर्मियों के लिए तो यह बहुत ही काम का एक दस्तावेज है जो भारत रत्न भार्गव ने प्रस्तुत किया, क्योंकि कावलम नारायण पणिक्कर के साथ वर्षों तक रहते हुए भास के नाटकों को कैसे खेला जाता है और स्वयं एक रंगकर्मी के रूप में जो उनका अनुभव रहा है उसके आधार पर जो दृश्यबंध रूपांतर करते समय उन्होंने सुझाए हैं लंबे निर्देश, नाट्य निर्देशों के द्वारा कि कैसे भास के नाटक के इस क्षण को साकार रंगमंच पर किया जाएगा। या रंगकर्मियों के लिए एक गाइडबुक की तरह से भी ये रूपांतर काम करेंगे और प्रेरित करेंगे। यद्यपि इस पर विवाद भी हो सकता है कि इतनी तफसील में जाकर के जो नाट्य निर्देश दिए गए हैं वो बांध सकते हैं और एक कल्पनाशील रंगकर्मी को कदाचित बहुत आवश्यकता भी नहीं है, वह तो भास के नाटकों को अपने ढंग से प्रस्तुत करेगा ही और अनेक लोग करते ही हैं। कावलम के अलावा भूमिकेश भी करते हैं और वामन केंद्रे भी करते हैं, पर नौसिखिए रंगकर्मियों के लिए तो एक तरह से यह संजीवनी का काम करेगा। और इस प्रकार से एक विशेष शैली में बहुत सुंदर प्रस्तुतियां भास के नाटकों की हो सकती हैं, यह इस किताब से जाना जा सकता है। लंबी भूमिका है महाकवि भास का समय संदर्भ इस शीर्षक से, जिसमें एक पारदर्शवा रंगकर्मी के रूप में उन्होंने जो यूरोप का रंगमंच है, बर्तोल ब्रेख्त के बर्नियर बर्लिनेर असेंबल एंसेंबल उसके संदर्भ में, उनके अलगाव के सिद्धांत के संदर्भ में और भारतीय रंगमंच के दुर्बल पक्षों की पड़ताल करते हुए क्या शैली इस समय हो सकती है भारतीय रंगमंच की अस्मिता की खोज के लिए, इस पर विचार किया है और भास के नाटकों पर तो विचार उन्होंने किया ही है। किस प्रकार से लयबद्धता का निर्वाह उन्होंने किया है, जो संस्कृत नाटक की अपनी पहचान हो सकती है। उरुभंग में सैनिक का संवाद है, जिसको उन्होंने इस तरह से रखा है। वे हय प्रचंड, ये हस्तिशुंड वैभव मंडित अब हैं लुंठित। मूल में जो निराकार है उसको उन्होंने साकार कर दिया है अपने नाट्य निर्देशों के द्वारा। और जैसे कि भीम और दुर्योधन का युद्ध का दृश्य उरुभंग में, उसको कैसे विजुअलाइज किया जाएगा, दृश्य में कैसे बांधा जाएगा, इसकी तफसीलों में वो जाते हैं। दूत घटोत्कच में दुर्योधन और शकुनी का जो पैशाचिक नृत्य है उसको वे दिखा देते हैं, प्रस्तुत करते हैं। और शकुनी पूछते हैं धृतराष्ट्र से, क्या हम नर पिशाच हैं? इस तरह के रूपांतर उसमें जो उन्होंने उपज, अपनी उपज के द्वारा कुछ जोड़ा है, वह पूरे नाटक को एक संदर्भ भी देता है, एक एक व्याख्यात्मक अनुवाद यह हो जाता है। और मूल नाटक की लय का अनुसं, मूल नाटक की लय का संधान करते हुए जो पद्यानुवाद किया गया है वह आकर्षक है, काव्यात्मकता उसमें है और कविता को पकड़ते हैं भारत रत्न भार्गव। गद्यात्मक सम, जो गद्यात्मक संवाद है भास के, उनको भी मुक्त छंद में उन्होंने गूंथ दिया है, जिससे संस्कृत नाटक की जो काव्यात्मकता है वो सामने आती है। क्योंकि जो भी संवाद हमारे गद्य में आते हैं उनकी अपनी एक लय है और उसको फिर से सृजित किया भारत रत्न भार्गव ने। घटोत्कच का संवाद हम लें जैसे मध्यम व्यायोग में, यह भारत रत्न भार्गव ने जोड़ा अपनी ओर से। वे नारी हैं स्वयं, अतः नारी रक्षक हैं, नारी भक्षक नहीं। ये अपनी माँ के लिए वह कहते, घटोत्कच कहता है, स्त्री का आहार वे नहीं करेंगी। इस प्रकार का जो कुछ संवाद है उसके संदर्भ में। दूत घटोत्कच नाटक है भास का, उसमें अभिमन्यु वध के दृश्य को उन्होंने रूपायित कर दिया है और फिर से संरचित उसको किया है रंगमंच पर। इस सभी दृश्यों की संरचना में बहुत कुशल रंगकर्मी का अनुभव है और कैसे वे प्रभावशाली बनेंगे, पूरा नाटक उनसे कैसे ज़्यादा प्रभावशाली हो जाएगा, उसमें भराव आ जाएगा। तो नाटक में भराव लाने के लिए सुझाए गए हैं अनेक दृश्यबंध और बहुत कारगर भी वे हो सकते हैं। उत्तरा का अभिमन्यु की चिता पर चढ़ने का दृश्य जिस तरह से रचा गया है, वो बहुत ही कारुणिक है और बहुत कल्पनाशील भी है। इसमें नाटक थोड़ा निखर जाता है। यह एक संवाद है भास के साथ। पणिक्कर भी यही करते हैं। पणिक्कर असल में उनके प्रेरणा स्रोत रहे हैं भारत रत्न भार्गव के। और पणिक्कर भरत मुनि से संवाद करते हैं, भास से संवाद करते हैं और समानांतर स्तर पर उनकी बराबरी पर पहुंचकर वे फिर से रचते हैं भास को। भरत मुनि के नाट्य सिद्धांतों को भी उसी प्रकार से साकार करते हैं, चरितार्थ करते हैं। तो यह एक बड़े रंगकर्मी की जो कल्पनाशीलता और संवादशीलता है, वह यथावत ग्रहण नहीं करती है। वह उसको अपने अपने मुहावरे में, अपनी कल्पना से, अपनी कल्पना से पुनः रचित करता है। कहीं कहीं संक्षिप्त नाट्य निर्देश हैं जिनमें कि रंगमंच की सुस्पष्ट परिकल्पना साकार कर दी गई है और जो पणिक्कर की शैली थी कि वे उपपाठ को खोलते हैं तो उस, उस उपपाठ को खोलने का अच्छा प्रयास भारत रत्न भार्गव ने यहाँ किया है। और जो व्याख्या है नाटक की, जो कि सटीक व्याख्या हो सकती है कि मध्यम व्यायोग एक मध्यम पुत्र होने की जो विडंबना है, उस विडंबना के बोध को बहुत पैने ढंग से प्रस्तुत करता है। और इस अनुवाद में वो बोध बहुत तलखी के साथ हमारे अनुभव में लाया गया। घटोत्कच का संवाद विशेष रूप से इस संदर्भ में जिस तरह से लाया गया है, अपनी मौन स्वीकृति देकर किया मध्यम हवाले, बहा रहे हैं अब सारे जन ये आँसू घड़ियाले। माता और पिता दोनों कहते हैं कि सबसे बड़े बेटे को नहीं, सबसे छोटे बेटे को भी नहीं, तो मध्यम पुत्र को ले जाओ। मध्यम पुत्र को जब ले जाता है हिडिंबा के आहार के लिए, पारणा के लिए घटोत्कच, तो जार जार आँसू बहाने लगते हैं दोनों माता पिता। तब घटोत्कच यह कहता है, मध्यम होने की विडंबना पर तो मध्यम पुत्र स्वयं ही बहुत करुण स्वर में कहता है कि अब और क्या है मेरे लिए, मैं तो जाऊँगा ही।
प्रकाशवृत्त की कल्पना है, गायक वृंद जिस प्रकार से बीच बीच में आते हैं, उस तरह से नाटक किस प्रकार से प्रभावशाली बनेगा, इसकी प्रविधि यहाँ लाई गई है। और मध्यम को, मध्यम व्यायोग में एक दलित और निर्बल का प्रतीक बना करके जिस तरह से प्रयास किया गया है और मध्यम के त्राण की गाथा पूरा नाटक यहाँ पर बन जाता है। तो जो रंगमंच पर पणिक्कर करते हैं, उसको अपने रूपांतरों में भारत रत्न भार्गव करने का प्रयास करते हैं। संस्कृत नाटक के तीन स्तर हैं, आदि भौतिक, आदि दैविक और आध्यात्मिक। कवलम की खूबी यह है, जो खूबसूरती यह है कि वे संस्कृत नाटक के केवल आदि भौतिक को ही नहीं, आदि भौतिक को और आध्यात्मिक को विशेष रूप से उघाड़ते हैं। और उपज का रंगमंच बहुत उत्तम रूप से खड़ा किया जाता है। इस तरह के प्रयासों में जो पणिक्कर के प्रयास हैं, प्रयोग हैं, भारत रत्न भार्गव जैसे रंगकर्मियों के जो अनुवाद इस प्रकार के हैं। कर्ण अपने धनुष को बार बार उठाने का प्रयास करता है उनके कर्णभार के रूपांतर में, कर्णभार के रूपांतर में और संभल नहीं पाता है। इस तरह के जो पुनः रचनाएँ हैं, पुनः पाठ जो है, वे आरोपित भी लग सकते हैं कहीं कहीं और उन पर सवाल किया जा सकता है कि मूल नाटक के साथ आपने जो सलूक किया है वो कहाँ तक, किस सीमा तक बहुत ज़रूरी था, यह सवाल किया जा सकता है। पर नाटक की एक व्याख्या इन सारे रूपांतरों में जो कुछ भी जोड़े गए हैं उनमें भारत रत्न भार्गव कर पाते हैं। वे फेड आउट और फ्लैशबैक की विधि का जिस प्रकार से इस्तेमाल कर्णभार में करते हैं और कर्ण, कुंती और कर्ण का संवाद वे यहाँ पर जोड़ देते हैं, स्वतंत्र दृश्य उसके द्वारा रच देते हैं, सूर्य का प्रवेश रंगपट्टी के द्वारा दिखाते हैं। इन सब संदर्भों के साथ में कर्ण की वेदना को बहुत संवेदनशील ढंग से उकेरा गया है, प्रस्तुत किया गया है, अभिव्यक्ति उसको दी गई है। कुंती उसके सामने आंचल फैलाकर अपने बेटों के प्राणों की भीख मांगती है। ये बहुत मार्मिक इस प्रकार के दृश्य हो जाते हैं। तो भास जहाँ बहुत बारीक संकेत देते हैं, उनको बहुत स्थूल रूप में स्पष्ट करते चलते हैं भारत रत्न भार्गव। परशुराम और परशुराम और कर्ण के बीच का दृश्य भी इसी तरह से है, जिसको उन्होंने रच दिया है, जो कर्ण केवल अपने शब्दों में बयान करता है। कवलम और भारत रत्न भार्गव दोनों अपने प्रयोग और अपने रूपांतर में उसको साकार करते हैं, दृश्यबंध में उसको दिखाने का प्रयास करते हैं। और यह जो कर्ण के जीवन की विडंबना है।
यह भास समझते हैं और उनके प्रयोक्ता और उनके रूपांतरकार इसको समझते हैं। कर्ण तो निश्चिंत था कि मैं तो क्षत्रिय हूँ ही नहीं, इसलिए मैंने जब कहा कि मैं क्षत्रिय नहीं हूँ परशुराम से, तो मैंने झूठ नहीं बोला। और परशुराम ने जो शाप दिया है वो मेरे मुझे नहीं फलेगा, उसका प्रभाव नहीं होगा मेरे मेरे ऊपर, क्योंकि मैंने झूठ नहीं बोला है। जब उन्होंने कहा कि तू ब्राह्मण हो नहीं सकता, तो तू क्षत्रिय है, इसलिए मैं तुम्हें तुझे शाप देता हूँ, तो कर्ण तो यही जानता था कि मैं तो सूत पुत्र ही हूँ, तो मेरे ऊपर यह शाप कैसे काम करेगा। लेकिन ठीक उस समय जब वो निकल पड़ा है अर्जुन से अं-, अपना अंतिम युद्ध करने के लिए, उसी समय कुंती आकर के उसको उसके जन्म का रहस्य बताती है। तब कर्ण पर क्या बीती होगी ये भास से हम जान सकते हैं, या पणिक्कर के प्रयोग से या इस रूपांतर से जान सकते हैं। महाभारत में कदाचित इस रूप में हम कर्ण को नहीं फिर समझ पाते हैं। तो यह कर्ण का ऐन वक्त पर जो आत्मविश्वास डगमगाता है, यह दृश्य है। और एक दृश्य जो पणिक्कर बहुत मार्मिक ढंग से रचते हैं, जिस प्रकार से एक आविष्ट दशा में अपने कवच और कुंडल कर्ण काटता है, ये जो दृश्य है जिसमें कि शल्य कर्म के कर्म शरीर के प्रतीक बन जाते हैं और कर्ण स्वयं कर्ण की आत्मा का प्रतीक बन जाता है। तो आत्मा अपने शरीर को काटा हुआ देखती है। शरीर शरीर और आत्मा के द्वंद्व के रूप में यह दृश्य बहुत प्रतीकात्मकता ग्रहण कर लेता है। सभी नाटकों के अनुवाद, चाहे वह स्वप्न वासवदत्तम का हो, प्रतिज्ञा योगंधरायण का हो, या रामायण संबंधी जो भास के दोनों नाटक हैं, प्रतिमा और अभिषेक, उनका हो, महाभारत संबंधी उनके छहों नाटक हों, सभी का अनुवाद इसी तरह से डूब करके किया गया है। तो यह किताब मैं समझता हूँ कि भारतीय रंगकर्म की एक बड़ी उपलब्धि है और यह रंगकर्मियों को उकसाएगी, प्रोत्साहित करेगी, स्फूर्त करेगी भास के नाटकों के प्रयोगों के लिए। इसको इसका स्वागत किया जाना चाहिए। यह जो दूसरी पुस्तक है उसमें भास के नाटकों पर, तेरहों नाटकों पर भारत रत्न भार्गव के व्याख्यान हैं जो रंगकर्मियों को संबोधित हैं। एक बड़े रंगकर्मी के द्वारा अपने संचित अनुभवों का निचोड़ उनमें प्रस्तुत किया गया है। महाकवि भास का नाट्य वैशिष्ट्य इस किताब का शीर्षक है और रंगकर्मियों के लिए विशेष रूप से पठनीय है जो भास की नाट्य कला, काव्य कला का आस्वादन लेना चाहते हैं। उनके लिए भी यह बहुत पठनीय है। वह भार्गव एक अच्छे रसिक व्यक्ति हैं और स्वयं कवि भी होने के कारण काव्य रस का जिस प्रकार से वे अवगाहन करते हैं, संवेदन उसका करते हैं और जिस रूप में उसको प्रस्तुत करते हैं, भास की अच्छी अपनी पकड़ के द्वारा। इस कारण यह यह पुस्तक भी पठनीय है। जो भास के नाटकों का वैशिष्ट्य समझना चाहते हैं, रंगकर्मी नहीं भी हैं, उनके लिए भी यह पठनीय पुस्तक है। सेतु प्रकाशन को मैं बधाई देता हूँ कि बहुत तत्परता से उन्होंने प्रकाशित किया इन दोनों किताबों को, क्योंकि मुझे जहाँ तक स्मरण आ रहा है, तीन चार महीने पहले तो भार्गव साहब ने मुझे सूचित किया था कि मैं इन किताबों को विशेष रूप से भास समग्र इस पुस्तक को मैं छपने के लिए दे रहा हूँ और आप इस पर कुछ लिख दें तो मुझे प्रसन्नता होगी। तो मैं तो लिख ही रहा था, लिखता ही, तब तक तो ये किताबें आ ही गई। अद्भुत तत्परता है, ऐसी तत्परता तो बहुत स्मरणीय है, क्योंकि प्रकाशकों के साथ अपने अनुभवों के आधार पर मैं कह सकता हूँ कि ऐसी विरल होती है ऐसी तत्परता। बड़े बड़े प्रकाशकों के साथ जैसे मेरे अनुभव रहे हैं कि किस तरह से वो बहुत आग्रह अनुरोध के साथ पुस्तक मंगाते हैं और किस तरह से वर्षों तक उसको रखे रहते हैं। उनका आनंद इसी में है कि हमने कितना रोक करके रखा इस किताब को। उसमें उसका पूरा एक गणित होता है, मैं उसको धीरे धीरे समझने लगा। उस पर यदि मैं लिखूँगा जो अद्भुत अनोखे अनुभव मेरे प्रकाशकों के साथ, बड़े बड़े व्यावसायिक घरानों के प्रकाशकों के साथ रहे हैं, जिनमें कि सेतु प्रकाशन भी एक है, तो वो अच्छी सनसनीखेज किताब हो सकती है, लेकिन उसको मैं नहीं लिखूँगा क्योंकि मुझे इतना समय नहीं है और न यहाँ उसके बारे में कुछ कहने का समय है। मैं पुनः भार्गव साहब का अभिनंदन करता हूँ। धन्यवाद।